इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करके लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको सेकेंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाएंगे ओट्स का चीला। ये ब्रेकफास्ट रेसिपी झटपट बनकर तैयार हो जाती है और साथ में हेल्दी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो अब चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं ओट्स का चीला बनाना। ओट्स का चीला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक कप ओट्स और साथ में वन फोर्थ कप मूंगफली। सबसे पहले हम इन्हें ड्राई रोस्ट करेंगे। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ। इसे रोस्ट करने के लिए मैंने कढ़ाई को गैस पे रख दिया है। अब हम सबसे पहले इसमें डालेंगे ओट्स। ये मैंने एक कप ओट्स लिया है। साथ में डालेंगे मूंगफली। वन फोर्थ कप मैंने मूंगफली ली है और साथ में ही मैंने ली है सूजी। ये दो चम्मच सूजी है। इन सभी को मिक्स करके अच्छे से हम लो फ्लेम पे भुनेंगे। इसको हमें लगातार चलाते रहना है, नहीं तो सूजी नीचे से जल जाएगी और ओट्स और मूंगफली कच्चे रह जाएंगे। ये मैंने बिल्कुल सादा ओट्स काम में लिया है। बाजार में मसाले वाला भी मिलता है, आप चाहें तो उसको भी यूज कर सकते हैं, बट उसमें ध्यान रखिएगा आगे जाके हम मसाले कम यूज करेंगे। इसी तरह लगातार चलाते हुए हमें इसको भुनना है जब तक इसमें अच्छी से खुशबू ना आ जाए और ये थोड़े थोड़े से गोल्डन ना हो जाए। ये अच्छे से भुन गया है। ये देखिए इसमें बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। सूजी भी अच्छे से भुन गई है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। आप चाहें तो इस मिक्स को स्टोर भी कर सकते हैं। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए। जब भी आपको ओट्स का चीला बनाना हो आप इसे यूज कर सकते हैं। इसको मैंने मिक्सिंग बाउल में निकाल लिया है और ये ठंडा भी हो गया है। अब हम एक मिक्सर लेंगे, इसमें डालेंगे। अब मैं इसको मिक्सी में चलाकर इसका दरदरा मिक्सचर तैयार कर लूंगी। ये देखिए, ये मैंने मिक्सी में चला लिया है। अगर इसमें थोड़ी बहुत मूंगफली रह भी जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। स्वादानुसार नमक, लाल मिर्ची स्वादानुसार, आप इसको कम या ज्यादा कर सकते हैं। और साथ में हम लेंगे थोड़ी सी हल्दी। नमक, मिर्ची, हल्दी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे। पानी हमें एक साथ नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा डालना है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। ये देखिए, ये एक गाढ़ा बैटर बनके तैयार हो गया है। इसमें लगभग हाफ कप जितना पानी लगा है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी वन फोर्थ कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी।
एक शिमला मिर्ची ली है मैंने, उसको भी बारीक बारीक कट कर लिया है। साथ में हम डालेंगे प्याज। ये मैंने एक प्याज को बारीक बारीक कट कर लिया है। और इसमें मैं मिलाऊँगी एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं, लेकिन बैटर अभी मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। इसमें अभी हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें लास्ट में मैं मिलाऊँगी हाफ टी स्पून मैगी मसाला। मैगी मसाला डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बच्चे भी इसे बहुत शौक से खाएंगे। ये पूरा बैटर बनके हमारा तैयार है। इस पूरे बैटर को बनाने में लगभग थ्री फोर्थ कप जितना पानी लगा है। ये देखिए, इस फॉर्म में हमें ये चाहिए होगा। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ और चीले बनाना शुरू करते हैं। चीले बनाने के लिए यहाँ पे मैं तवे का यूज कर रही हूँ। सबसे पहले इस तवे को हम ऑयल से ग्रीस करेंगे। ये चारों तरफ से अच्छे से ग्रीस हो गया है। अब हम इस पे थोड़ा-थोड़ा करके बैटर डालेंगे और इसको फैलाएंगे। इस तरह से इसको हम पूरा फैला देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे एक साइड से सिकने देंगे। ये देखिए, ये मूव हो रहा है, इसका मतलब ये नीचे से अच्छे से सिक गया है। अब हम ऊपर थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और इसको टर्न करेंगे। ये देखिए, इस साइड से थोड़ा-थोड़ा सिक गया है। अब इसी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पे दूसरी साइड से भी हम सिकने देंगे। अब इसको हम दूसरी साइड से भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये भी थोड़ा-थोड़ा सिक गया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसको गोल्डन होने देंगे। इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करके लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको सेकेंगे। ये देखिए, दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन हो गया है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से मैं बाकी बचे हुए चीले भी बनाकर तैयार कर लूंगी। ये चीले मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, इसमें बहुत ही सुंदर कलर आया है। ये खाने में भी बहुत टेस्टी है। बस इसको बनाते समय ध्यान रखिएगा, इसको हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे ही बनाना है। अगर आप इसे तेज गैस पे बनाएंगे तो ये बार-बार टूटेंगे और अंदर से कच्चे भी रह जाएंगे। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.